प्रयाग्राज के बहादरुगन में जुआं सक्टे के धंदे बाज अप पुलिस से बशने के लिए हाई टेक तरीकों का इस्तमाल कर रहे हैं ऐसा ही एक जुएकाड़ा कोतवाली के बहादरुगन में पकड़ा गया जहां सुरक्षा के लिए मकान के चारो और सीसी टीवी कैमरे का जाल बिछाया गया था पुलिस ने संचालत बच्चा गुपता समेथ मौके से तेरा लोगों को गिरफता तार कर उनके कबजे से एक लाख उन्यासी हजार नगद व अन्यसामान बरामत किया है राद बारा बजे के करीब स्वाट टीम ने कोत वाली में चमेली वाई धर्मशाला के पास मौजूद थी राद बारा बजे के करीब मुग्दिर से सूचना मिली कि बहादर काने मुहले में रहने वाले बच्चा गुपता पत्र सुरेश चंडर गुपता के घर में जुआ चल रहा है जिस पर टीम बताये गए मकान में पहुची तो वहाँ जुए की फड़ सजी मिली पुलिस को देखती ही जुआ खेलने वालों में भगदड मच गई लेकिन टीम ने 13 लोगों को गिरफतार कर लिया पकड़े गए लोगों में संचालत बच्चा भी शामिल था मौके से 1.89 लाख नगद 15 मोबाइल एक तमंचा वा दो कार्थूस के साथ ही नौबं भी परामत हुए गिरफतार की गए लोगों को रात में ही कोटवाली थाने ले जाये गया जहां उनके खिराव जुआ अधिनियम, आर्मसैक वा विस्वोटक पदार्थ अधिनियम के तहट यपोर्ट दर्ज की गई मंत्री है संचालक के भाई बोले हो चुका है संबंध विच्छेद सूत्रों की माने तो संचालक बच्चा अपने घर में लंबे समय से जुआं का अड़ा संचालित कर रहा था जहां रोज बड़ी संख्या में जुआरियों का जमगाट लगता था यह भी बात सामने आई कि वह मंत्री नंद गोपाल गुपता नंदी का भाई है हाला कि मंत्री नंदी ने बताये कि उन्होंने उससे कई साल पहले संबंध विच्छेद करा लिया है उनका अब उससे कोई संबंध नहीं है खबर जगत प्रयाग्रा से एलन सिंग की रिपोर्ट की देखे कल स्वाट टीम और जो थानक भूरपूर के प्रभारी हैं बिंदा बन रहा है इनके नित्रत में और खोटवाली थाने के नित्रत में एक रेट की गई थी बहुत दिनों से सुचना प्राप्ट हो रही थी कि एक बहुत ही आगनाईजड गैंग द्वारा ब्यापक अस्तर पे जुवा और सट्टा खिलाया जा रहा है जिस पर इसको डेवलप करके और कल रात में रेट की गई थी मौके से कुल 13 लोग पकड़े गए हैं जिनके पास से 1,89,100 रूपए जामा तलासी में और फड़के बरामद हुए हैं पुल 15 मोबाइल फोन बरामद हुआ है और इनके पूरी विवस्ता करके रखते थे कि अगर कही रेट पड़ेगी कुछ होगा तो वो सम्मंदित पक्ष पे या पुलिस पार्टी पे आक्रामग भी होगे इसलिए इनके पास नो जिन्दा बं भी बरामद हुए हैं और एक तमंचा भी बरामद हुआ है यह जो प्रैक हुआ है यह एक बहुत ही सुरियोजिक तरीके से घर के अंदर यह अपना जुआ और सट्टा का कारोबार कराते थे और निशित रूप से इसे लोकल अस्तर पर भी बढ़ता था और इन लोग के पकड़े जाने से जो छोटे मुटे अपराध है और जो लव्यवक है जो बिगड रहे थे उन पे निशित रूप से लगाम लगेगा इस मामले में यह आपको बताना चाहेंगे कि इसमें जो टीम लगी हुई थी यह ब्रिंदावन राय की जो बर्तमान में थाना प्रभारी भूर्पुल है और इनको पुलिस अधिक्षक एसस्पी महोदे ने इनको नगर दिनाम की भोश्रा भी करी है यह पकड़े हुए है अपराधियों में कोई मंत्री का भाई भी है देखे उसमें इस सीच के बारे में अभी खिलाल उनके परि लिए अभी चैतर से आते हैं कि शोरी बियापारी भी है जो खेलते रहें लेकिन बैसिकली यह सोचल क्राइम कर रहा है यह अपराधी है क्या आप्राध कर रहे थे जो इल्लीगर यह आविधिक है और जिससे नहीं करना चाहिए इस जो बहादुर गंज में आवास है बच्चा का वहाँ यह संचालिग हो रहा था और वह एक्जाक्टी घर का नाम भी अभी प्रिश्टम ने मिला होगा बहादुर गंज का एड्रेस है और उसी में हो रहा था उसके टाइटिल किसके नाम से यह जानकारी करके आपको बताती हुआ है